दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि यहाँ पर अगर आप पीड़ित हैं, आप यहाँ पर अपने कंप्लेन को जब थाने में लेकर जाते हैं तो यहाँ पर थाने में आपके कंप्लेन को नहीं सुना जाता है, तो फिर आपको लगता है कि जो एसपी साहब होते हैं वे बहुत बड़े अफसर हैं, अगर आप उनके पास कंप्लेन करेंगे तो निश्चित ही कार्रवाई होगी। लेकिन आप हताश तब हो जाते हैं जब आप एसपी साहब के पास जाते हैं और वे आपकी कंप्लेन को सुनकर भी कोई एक्शन नहीं लेते हैं, कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। आप एसपी साहब से अपनी कंप्लेन करके थक गए हैं। तो अब सवाल उठता है कि जब एसपी साहब आपकी कंप्लेन को नहीं सुने तो फिर आपके पास क्या कानूनी रास्ते हैं, फिर आपको कहाँ जाना चाहिए। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूँ तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यहाँ पर अगर आपके साथ कोई भी कॉग्निजेबल ऑफेंस घटित होता है, यानी कि कोई सीरियस नेचर का अपराध जैसे कि हत्या, लूट, अपहरण, रेप, तो फिर यहाँ पर पुलिस को तो एफआईआर दर्ज करना है। आपको एसपी साहब के पास जाने का भी जरूरत नहीं है। अगर आप थाने में जाते हैं तो फिर थाने में मौजूद जो भी अधिकारी हैं, यहाँ पर थाना अध्यक्ष महोदय का यहाँ ड्यूटी बनता है कि वे एफआईआर को दर्ज करें और यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करें और जो भी आरोपी है उसकी गिरफ्तारी भी करें। लेकिन यहाँ पर थाने से तो आपकी बात सुनी ही नहीं जाती है और एसपी साहब के पास आप जाते हैं तो भी नहीं सुनी जाती है। दोस्तों, यहाँ पर जब आप एसपी साहब से कंप्लेन करते हैं तो आपको चाहिए कि आप रिटर्न में कंप्लेन करें, ना कि आप एसपी ऑफिस में जाएं और वहाँ के जो स्टाफ हों आपके साथ ठीक ढंग से पेश नहीं आए, एसपी साहब से मिलने ही नहीं दिया जाए, और अगर मिलने भी दिया जाता है फिर भी वे कुछ नहीं करते हैं। तो कल को अगर मामला ऊपर तक जाएगा तो फिर आप कैसे इस चीज़ को साबित करेंगे कि आपने एसपी साहब को कंप्लेन किया था। दोस्तों, यहाँ पर आप रिटर्न में आप अपने शिकायत को लिखें, तो यहाँ पर आप अपने कंप्लेन को एक सादे कागज़ पर लिखें और रजिस्टर स्पीड पोस्ट के माध्यम से एसपी ऑफिस में भेज दें। अगर आपको एसपी ऑफिस का एड्रेस नहीं पता है तो आप गूगल करके आसानी से निकाल सकते हैं, या फिर अगर आप 112 पर डायल करते हैं तो फिर वहाँ से भी आपको एसपी ऑफिस का एड्रेस बता दिया जाएगा। तो आप इस तरीके से एसपी ऑफिस का एड्रेस जानें और रिटर्न में कंप्लेन करें, ताकि यहाँ पर प्रूफ रहे कि आपने एसपी साहब को कंप्लेन किया। और जब आप स्पीड पोस्ट करते हैं तो जो उसका रिसीविंग होता है आप सबूत के तौर पर उसे रख लें। और अगर एसपी साहब यहाँ पर नहीं सुनते हैं तो फिर आप यहाँ पर उनके ऊपर आरटीआई भी लगा सकते हैं और आरटीआई के माध्यम से जान सकते हैं कि जब आपने कंप्लेन किया तो फिर क्यों नहीं कार्रवाई हुई। और फिर आप एसपी साहब से जो वरीय अधिकारी होते हैं आप उनके पास भी जा सकते हैं, आप डीआईजी साहब के पास कंप्लेन कर सकते हैं, आप आईजी साहब से कंप्लेन कर सकते हैं, आप यहाँ पर राज्य के पुलिस के जो मुखिया होते हैं, जो डीजीपी महोदय होते हैं, आप उनके पास कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन अगर कहीं से बात नहीं बने तो फिर आप सीधे यहाँ पर कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। यहाँ पर आपकी बात आपका वकील कोर्ट में रखेगा। फिर यहाँ पर एसपी साहब को निश्चित ही फटकार लगेगी कि यहाँ पर जब आपके पास कंप्लेन गया तो फिर आपने कार्रवाई क्यों नहीं की। तो यहाँ पर अगर आप एसपी साहब के पास कंप्लेन करते हैं, कोई कार्रवाई नहीं होती है, तो फिर आप उनसे भी वरीय अधिकारियों से कंप्लेन करें।
और अगर फिर भी यहाँ पर पूरा पुलिस डिपार्टमेंट यहाँ पर शांत है, कोई एक्शन नहीं लेता है, तो फिर आप सीधे वकील के माध्यम से कोर्ट में जाएं, फिर निश्चित ही यहाँ पर आपके प्रॉब्लम को सुना जाएगा और जो भी अधिकारी आपके शिकायत को यहाँ पर अनदेखा किए हैं उनके ऊपर भी यहाँ पर कार्रवाई निश्चित ही होगी। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूज़र नेम है pritesh one five eight four, आप वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।